प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। हम पोएम caterpillar की कॉम्प्रीहेंशन कर रहे हैं। आज हम उसमें करेंगे Rhyming वर्ड्स। आपको पता है कि Rhyming वर्ड्स किसको कहते हैं? Rhyming words are two or more words that have the same or similar ending sound. Rhyming words जो हैं वो दो या दो से ज़्यादा वर्ड्स हो सकते हैं जिनकी एक जैसी आवाज़ पे इख्तिताम होता है। जैसे वैन, पैन, फैन, आप देख रहे हैं कि ये तीनों अल्फाज एन पे ख़त्म हो रहे हैं, तो ये Rhyming वर्ड्स हैं। Complete the given rhyme using the word bank. अब क्वेश्चन जो है वो है कि आपने गिवन राइम कंप्लीट करना है using the word bank. Word bank क्या है हमारे पास? दैट। दैट का वो इशारे के लिए बोला जाता है, आई लाइक दैट एप्पल, ठीक है। फ्लावर, फ्लावर आप सबको पता है कि फूल को कहते हैं। और ग्रो, ग्रो कहते हैं एक चीज़ जो है वो बढ़ती है, जैसे छोटा सा पौधा होता है और वो टाइम के साथ ग्रो करता है। तो हमारे पास तीन वर्ड बैंक में अल्फाज हैं, दैट, फ्लावर और grow. A little seed for me to sow. A little seed, a छोटा बीज, फॉर मी मेरे लिए, टू सो बोने के लिए। आपको पता है कि छोटे सीड को मट्टी में बोते हैं। A little soil to grow, तो थोड़ी सी मट्टी चाहिए उसके ग्रो करने के लिए। तो इस तरह से मट्टी में जब हम बीज डालते हैं तो कुछ अरसे के बाद वो ग्रो करते हैं। तो इसमें आपने देखा कि सो और ग्रो जो है वो ओ की एंडिंग वर्ड्स पे ख़त्म हो रहे हैं, तो सो और ग्रो जो हैं वो Rhyming वर्ड्स हैं। नेक्स्ट है a little hole a little pat. Little hole आ छोटा सा सुराख, अ लिटिल पैट और थोड़ी सी आप उसको थप थपकी देते हैं, पैट कहते हैं थपकी देने को। A little wish and that, तो अ लिटिल विश एक छोटी सी ख्वाहिश, एंड दैट, तो पैट और दैट जो हैं ये Rhyming वर्ड्स हैं क्योंकि दोनों एट पे एंड हो रहे हैं। नेक्स्ट लाइन है a little sun a little shower. A little sun, पौधे को ग्रो करने के लिए थोड़ी सी रोशनी चाहिए और थोड़ा सा पानी चाहिए। A little while and then flower, और थोड़े से टाइम के बाद वो फ्लावर बन जाता है। तो इसमें Rhyming वर्ड्स हैं शावर एंड फ्लावर। तो वर जो है दोनों एंडिंग जो है वर पे हो रही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, create the poem of your own using the given rhyming words, the trees, bees, way और डे। ये आपके पास चार वर्ड्स हैं, इनको इस्तेमाल करते हुए आप एक नई पोएम बनानी है। तो देखते हैं हम उससे किस तरह से इन वर्ड्स को इस्तेमाल करते हैं। Wind told the trees, told the bees, quite the other way, go to bed by day. तो आपको पता है कि विंड जो है जब वो चलती है तो वो ट्रीज से बातें करती है। इसी तरह जो बीज हैं, हनी बीज हैं, वो भी विंड में, हवा में तैरती हैं। और quite the other way go to bed by day. और हनी बी जब थक जाती है सारा दिन तो वो अपने बिस्तर पे सो जाती है। तो प्यारे बच्चों, you are the creator of your own destiny. आप अपना, अपनी किस्मत खुद बनाते हो। वो कैसे? आप जो है वो हर रोज़ एक नया अच्छा कदम आप उठाते हो, आपका दिल करे ना करे। आप ये करके नहीं बैठ जाते कि मैं ये काम नहीं कर सकता, मैं नहीं करना चाहता। आप कहते हो I want to do it, मैं ये करना चाहता हूँ। मैं हाउ टू डू इट, मैं इसको कैसे करूँ। I shall try to do it, मैं ये कोशिश करूँगा। I can do it, मैं ये कर सकता हूँ। और I will do it, yes I did it. तो इस तरह रोज़ आप अच्छे स्टेप लेते हो, अच्छी सोचें सोचते हो, अच्छे काम करते हो, तो एक दिन आप मंजिल पे पहुंच जाते हो। तो प्यारे बच्चों, अच्छी सोचें कहाँ से आती हैं? अच्छी बुक्स पढ़ने से। और अच्छी दुनिया की सबसे बेहतरीन किताब जो है वो कुरान मजीद है। कुरान मजीद को पढ़ें तर्जुमे के साथ, अपनी सच्ची सोचें अच्छी करें और इंशाअल्लाह दुनिया और आखिरत में कामयाबी आपके कदम चूमेगी। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।